हेलो मैं मलिय फतानी हूँ और मैं कुकिंग वीडियो बनाती हूँ आप सब मेरे रेसिपीज को बहुत पसंद कर रहे हैं दिल से शुक्रिया आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार चिकन पेपराणी पीजा लेकिन इससे पहले हमारी चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा डोव बनाने के लिए कौटर टीस्पून नमक, दो टीस्पून ब्राउन शुगर, दो टीस्पून ओलिव ओल, एक टीबल स्पून इंस्टेंट इस्ट, एक कप गरम दूद और तीन कप मैदा डाल कर, मिक्स करें और नरम डो बना लें एक टीस्पून ओल लगाएं, एक घंटे ग्रूम टेंपरिचर पे राइस होने के लिए छोड़ दें इतने आटे से हम दो पीजा बेस तियार कर सकते हैं थोड़ा सा मैदा डस्ट करें, आटे को थोड़ा गून लें और इसको दो हिस्सों में डिवाइट कर लें आट से दस इंच की रोटी बेल लें पैन में हलका सा ओलिव ओल लगाएं बेस का सिर्फ एक साइड सेखें, पचास से साट फीसद जब तक हम पीट्जा साउस बनाते हैं एक पैन में एक टेबल स्पून ओलिव ओल, एक टेबल स्पून चॉप्ट प्याज, एक टेबल स्पून चॉप्ट लेसन और दो टेबल स्पून कटेवी टेमाटर डाल कर चार से पांस सेकंड फ्राइग 1 quarter teaspoon नमक और quarter teaspoon black pepper, 2 teaspoon paprika powder और 1 cup tomato paste डाल कर अच्छी तरह mix करें अब इसमें 3 tablespoon tomato ketchup, 1 teaspoon oregano और 2-3 drop tabasco mix करें और pizza sauce बिलकुल तयार oven plate में 1 tablespoon olive oil लगाएं, बेस का पकावा side उपर रखें, फोक की मदद से छोटे-छोटे सुराख कर दें और हमारा आधा pizza sauce इसपे spread कर दें first layer of cheddar cheese, अपने पसंद के vegetables जैसे प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर वगेरा, मीट और प्रोटीन के लिए मैंने pre-cooked chicken pepperoni यूज किया है कुछ olives और second layer of mozzarella cheese, थोड़ा सा oregano और paprika स्प्रिंकल कर दें दूसरे pizza में मैंने baby spinach का जाफा किया है, pre-hirted oven में 12-15 मिनट के लिए bake कर लें मेरा electric oven है, आप अपने oven के हिसाब से temperature set कर लें side crust सुर्ख हो जाए और cheese melt हो जाए तो समझ लें आपका pizza bake हो चुका है और हमारा बहुत ही मज़िदार गर्मा गर्म पैन पीज़ा बिल्कुल तैयार वीडियो पसंद आया हो तो like और subscribe जरूर कीजे, अपना बहुत ख्याल रखें और अपने इस चैनल का भी